समझते हैं कि खबरों के दम पे कहाँ पे दिखेगा आज एक्शन। खबरों वाली लिस्ट लेकर हमारे साथ शरद जुड़ चुके हैं। शरद, बताइए।
जी बिल्कुल, आपका स्वागत है नौ के नवरत्न में। और यहाँ पे जो हम नौ इंपॉर्टेंट थीम या stocks लाते हैं जहाँ पे आपको ज़रूर फोकस रखना चाहिए दिन के ट्रेड में। सबसे पहला होगा सीमेंट stocks. यहाँ पे जो है छः महीने बाद चैनल चेक सजेस्ट कर रहे हैं कि एक सिग्निफिकेंट प्राइस हाइक लिया गया आठ से लेकर दस रुपये प्रति बैग को लेके, और ये अक्रॉस रीजन है जून के महीने में। इसके कारण UltraTech cement, ACC, Ambuja cement और ऑफकोर्स साउथ के stocks तो ऑलरेडी सीमेंट की हमने देखी तेज़ी है, तो यहाँ पे एक पॉजिटिव रिएक्शन ज़रूर देखने मिल सकता है क्योंकि धीरे धीरे प्राइसिंग पावर आ रहा है। अब बात करते हैं थोड़ी सी कंपनी जिसका नाम मैं लूँगा, TVS motor, Bajaj auto, Ratan India और वार्ड विजार्ड। ये सारे कंपनीज़ के जो टू व्हीलर सेगमेंट है वहाँ पे इलेक्ट्रिकल साइड में उनका एक्सपोजर है। ओला इलेक्ट्रिक को जो है सेबी की अप्रूवल आ गई है ऑलमोस्ट 5,500 करोड़ के आईपीओ को लेके, तो इन stocks पे ज़रूर आप फोकस रखिएगा। एंड ऑफकोर्स stocks जैसे कि फीएम, पावना इंडस्ट्रीज़, गैब्रियल इंडिया भी रखिए इस फोकस में, क्योंकि ये जो है ऑटो एंसिलरी कंपनीज है जो ओला इलेक्ट्रिक को सप्लाई करते हैं। तीसरा स्टॉक रहेगा BL Kashyap. यहाँ पे जो है कंपनी की मार्केट कैप तो 2050 करोड़ के है सिर्फ, लेकिन इनको जो है दो अहम न्यूज़ फ्लोज आए हैं। सबसे पहला आया है कि इनको लगभग हज़ार करोड़ का ऑर्डर डीएलएफ से देखने मिला है। और ये याद रखिए ये जो है कंपनी ठेकेदारी वाली स्टॉक है, बहुत सारे जो काम होते हैं सिविल और कॉम्पोजिट स्टील स्ट्रक्चरल वर्क, उसके ही कंपनी ये काम करती है। पर दूसरे साइड एक नेगेटिव न्यूज़ फ्लो भी आया है कि सेबी से जो है इनको समन ऑर्डर भी आया है। चौथा स्टॉक रहेगा Castrol India. यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंट एमडी की जो है अपॉइंटमेंट हुई है, केदार लेले को जो है एमडी अपॉइंट किया गया है। इन्होंने जो है लीडरशिप पोजीशंस एचयूएल में उन्होंने निभाया है और एचयूएल की जो ई कॉमर्स में जो एंट्री हुई है उनके ही टीम ने की थी। Ador welding small cap company है, लेकिन यहाँ पे कौन म्यूचुअल फंड ने जो है अपनी बाइंग की है, लगभग चार लाख शेयर्स की एक्विजिशन की है, यानी कि तब्दील होता है तीन परसेंट इक्विटी स्टेक का। सेलर थे एस इन्वेस्टर आशीष कचोलिया, जिन्होंने लगभग अपने सत्तर परसेंट पोजिशंस की एग्जिट की है। HCL Tech भी फोकस में रहेगा और ऑफकोर्स लार्जली IT stocks भी फोकस में रहने वाले हैं। यहाँ पे लगभग तेईस सौ करोड़ का डील जर्मनी के सबसे बड़े कोऑपरेटिव बैंक के साथ, जिसका नाम है एपो बैंक, उनके साथ उन्होंने साइन किया है। ये डील साढ़े सात साल का है। और याद रखिए हाल ही में डील फ्लोज बहुत स्ट्रांग आ रहे हैं और कल लोग ग्लोबल मार्केट्स में भी बात करें तो एआई की करार के कारण ओरेकल ले लीजिए या आप ले लीजिए एप्पल, इन सारे stocks में भी एक अच्छी तेज़ी देखने मिली है। तो ओवरऑल जो है आईटी का पर्सपेक्टिव ग्लोबल से लेके डील को लेके या डोमेस्टिक को लेके अब धीरे-धीरे पॉजिटिव सेंटिमेंट आ रहा है। TVS supply chain solutions पाँच साल का बड़ा कॉन्ट्रैक्ट आया है डायमलर ट्रक एजी के साथ। अब डायमलर ट्रक जो है दुनिया का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरर होता है कमर्शियल व्हीकल्स के लिए, तो ये एक बड़ा न्यूज़ फ्लो है TVS supply chain solutions के लिए।
हमारा आठवां स्टॉक रहने वाला है बिग बोल्ड ब्रोकरेज। यहाँ पे Krsnaa Diagnostics फोकस में रहेगा। सिस्टमैटिक्स ने इनिशिएट किया है बाई के साथ। यहाँ पे जो Target Price है एट हंड्रेड एंड फोर्टी वन रुपीज़ का रखा है, यानी कि करंट मार्केट प्राइस से चालीस परसेंट का रिटर्न पोटेंशियल है। इनके जो बी टू जी सेगमेंट है, बिजनेस टू गवर्नमेंट का सेगमेंट, यहाँ पे वॉल्यूम्स तो रहेगा और कॉम्पिटिटिव रिस्क कम रहने वाली है और अगले दो साल में अर्निंग्स 47 परसेंट सी ए जी आर बढ़ सकती है, तो इस पे जो है ज़रूर बाज़ार की फोकस रहेगी। हमने आठ stocks तो आपको बता दिए, लेकिन जो हमारा आखिरी स्टॉक है वो खबर का स्टॉक है। हमने मंडे आपको बताया था तेजस नेटवर्क्स, ट्यूसडे हमने आपको बताया पी एन बी गिल्ट्स, इन दोनों stocks में अच्छी जो है मूवमेंट कल देखने मिली थी ट्रेडिंग सेशन में। और आज जो हमारा स्टॉक रहने वाला है वो है JK Paper. यहाँ पे जो है दो अहम बात होने वाली है। सबसे पहला कि जो हाई ग्रेड पेपर की डिमांड है उसमें बढ़ोतरी देखने मिल रही है। इसका कारण यह है कि जो इनके जो पीयर्स हैं, दो लार्ज प्लेयर्स, उन्होंने जो है प्लांट शट डाउन किया है। उसके कारण क्या हुआ है कि जो डिमांड है वो शिफ्ट होकर JK Paper के पास आ गई और हमने पिछले चार से पाँच सेशन में एक अच्छी वॉल्यूम्स और बाइंग भी देखने मिली थी। और इंटरेस्टिंगली एक मार्जिनल प्राइस हाइक भी इन्होंने लिया है, एक से लेकर दो परसेंट का अक्रॉस प्रोडक्ट कैटेगरीज। और एक चीज़ और है कि जो यूटिलाइजेशन है प्लांट की वो भी अब जो है हायर लेवल्स पे चली गई है। तो ये हमारा खबर है आज का JK Paper का।
ओके, थैंक यू शरद ये पूरा अपडेट देने के लिए। तो ये तमाम stocks फोकस में रहेंगे आज। काफ़ी सारे stocks पर हम चर्चा कर चुके हैं, लेकिन अभिषेक JK Paper कैसा लग रहा है? ये खबर अभी बताई शरद ने कि आ, आ, कुछ डिमांड भी शिफ्ट होते हुए नजर आएगी JK Paper पेपर के फेवर में, और इसके अलावा प्राइस हाइक भी लिया है जिससे मार्जिन को भी सपोर्ट मिलेगा। फिलहाल तो फ्लैट कारोबार कर रहा है, लेकिन क्या करें JK Paper इन स्तरों पर अच्छा लग रहा है आपको एंट्री लेने के लिए?
अगर पेपर stocks की बात करें तो जाता है कि जून जुलाई और ये जो क्यू वन होता है उसमें आपको स्कूल वगैरह की डिमांड आती है और इसके अलावा पेपर, हालाँकि एक चीज अपने को समझनी चाहिए राइट नाउ, जो पेपर प्राइसेस हैं वो ऑलरेडी काफी ज्यादा करेक्ट हो चुके हैं।
हम्म।
Like from nine hundred dollars it has come down to five hundred odd dollars at this point of time. तो वो एक नेगेटिव है था और इसी कारण से पेपर stocks ने परफॉर्म भी नहीं किया था काफी टाइम से। अ, अगर आप लास्ट एक साल देखेंगे तो ऑलमोस्ट छह आठ महीने में most of the paper companies have not done well right now. However अगर हमें लगता है कि अगर आपको बीच में ऐसी खबरें भी आई थी कि US globally they are talking about some paper prices cut और uh, उसका कुछ पॉजिटिव आएगा, बट उसमें इतना कुछ आया नहीं है right now. I think that is something अगर हमें, अगर आपको पेपर प्राइसेस पे करना है तो I believe you can take this as a trading opportunity. मेरे को नहीं लगता है कि पेपर में ऐसा कुछ कमोडिटीज के अलावा right now you can play as a long term portfolio at this point of time. Stocks fully valued लग रहे हैं मोस्ट ऑफ द stocks.